हाय दोस्तों, मैं Deepak sir आप सभी के लिए CLASS-10th के लिए Objective Question Question Bank 2014 का सेकेंड सिटिंग में जो Objective Question आया हुआ है उसका Solution लेकर आ गया हूँ। ठीक है, तो आज हम लोग देखेंगे अच्छी तरह से इस 10 में 10 क्वेश्चन का आंसर कैसे देखते ही देखते ट्रिकली तरीका से हम लोग करेंगे, ये सीखेंगे। ठीक है, तो यदि आप मैथ पढ़े हैं पहले से तो हम देखते हैं कि आप भी 10 में 10 लाते हैं या कितना लाते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आप 10 में 10 ला रहे हैं या नहीं ला रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए क्या कहा गया है कि, कि यदि अल्फा बीटा द्विघात बहुपद x square minus three x plus five का मूल हो तो एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा का मान होगा। तो ऐसे प्रश्न अगर आपको जब भी दिखे दोस्तों तो करना क्या है, हमने एक छोटा सा ट्रिक बताया है कि इसका छोटा सा ट्रिक क्या है, माइनस बी बटे सी। क्या है भाई, माइनस बी बाई सी। हमने बहुत बार बताया है आपको, एक बटे अल्फा प्लस एक बटे बीटा जब भी पूछे तो minus B by C trick लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए बी का मान कितना है भाई, 3 है, और सूत्र में माइनस है, यहाँ भी माइनस है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, यानी 3 हो गया। और सी के जगह पे कितना दिया है, 5 दिया है, तो कितना हो गया भाई, 3/5। तो 3/5 कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए उत्तर हो गया। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहा गया है कि द्विघात बहुपद इतना के शून्यक कौन सा है। तो शून्यक निकालने की बात जहां पे की जाए तो आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ पे ये जो सवाल है इसको हम लिख लेते हैं एक लाइन ऐसे ही। क्या है, x square plus three x plus two, यही ना है। तो हमने ये क्वेश्चन लिख दिया और शून्यक निकालना हो तो शून्य लिख देंगे बराबर में। ठीक है, आगे हम क्या करेंगे प्रक्रिया, तो देखिए गुना करने पर 2 आ रहा है और जोड़ने घटाने पर 3 हमको चाहिए, तो दो एकम दो, दो एक तीन हो जाएगा। तो हम पहले वाले को और लास्ट वाले को ऐसे ही उतार लेंगे, कुछ नहीं चेंज नहीं। बीच में हमको क्या लिखना है भाई, दो और, अ, तीन एकम, अ, क्या हो जाएगा भाई, तो दो एकम दो होता है और दो एक तीन हो जाता है। तो यानी हमने दो एक्स ले लेंगे, फिर कितना ले लेंगे, एक्स ले लेंगे। ठीक है, तो अब हमने इसको गुणनखंड तोड़ दिया। तो तोड़ने के बाद में हमने इस दोनों में से कॉमन क्या मिलेगा, एक्स कॉमन मिलेगा। तो क्या बचेगा यहाँ पे, एक्स प्लस टू बचेगा। ओके, फिर यहाँ पे इस दोनों में हमें कॉमन क्या मिलेगा, 1, तो फिर क्या बचेगा हो, एक्स प्लस टू बचेगा। ओके, और बराबर में जीरो है तो बराबर में जीरो। आगे बढ़ेंगे तो देखिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे पहले x और यहाँ पे क्या है प्लस वन, तो x plus one, okay, x plus one और इंटू में यहाँ पे देखिए दोनों कोष्ट में कितना है x प्लस टू है, तो ये एक्स प्लस टू दोनों लिखा गया है ना, दोनों एक जैसा है, तो एक बार हम इसको लिख लेते हैं और बराबर में क्या था जीरो, ओके। अब यहाँ पे अगर आप सोल्व कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पे x का मान क्या आ जाएगा दोस्तों, देखिए यहाँ पे प्लस वन है तो उधर जाएगा बराबर से तो माइनस वन हो जाएगा, यहाँ भी प्लस टू है तो बराबर के उस साइड जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा, यानी क्या उत्तर होगा माइनस वन और माइनस टू। तो देखिए उत्तर में कौन सा दिख रहा है आपको, ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है ना, माइनस वन और माइनस टू आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यही उत्तर हो जाएगा कौन सा, तो माइनस वन और माइनस टू, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर इसका डी उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पे देखिए अगला सवाल में क्या कहा गया है कि वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं, तो एक चक्कर लगाने में क्रमशः एक घंटे, तीन घंटे और पाँच घंटे समय लगता है, तो तीनों धावकों को प्रस्थान बिंदु पर पुनः मिलने का समय क्या होगा। तो अगर ऐसे प्रश्न अगर आए तो क्या करना है दोस्तों, एलसीएम निकाल देना है। क्या निकालना है, एलसीएम। जब भी इस तरह से वृत्ताकार पथ पर एक ही बिंदु से, मतलब बोला है वृत्ताकार पथ पर तीन धावक होगा जो एक ही स्थान से दौड़ना शुरू करेंगे और एक चक्कर लगा लेंगे और फिर उसी बिंदु पर तीनों को क्या करने पर प्रारंभिक बिंदु में आने में कितना टाइम लगेगा, तो बस इसका एलसीएम निकाल देना है। एक चक्कर मार करके फिर उसी बिंदु पर आने में समय पूछा जाएगा, तो आपको क्या करना है, एलसीएम निकाल लेना है। तो कितना है, एक घंटा बोला है, तीन घंटा बोला है, पाँच घंटा, तो इसका एलसीएम निकालिएगा तो तीन पचे पंद्रह घंटे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी उत्तर हो जाएगा, ठीक है, तो डी इसका आंसर हो जाएगा। अब बहुलक देखिए, बहुलक तो आपने बहुत पढ़ा होगा, बहुलक क्या होगा, जो सबसे ज़्यादा बार आता है, कौन आया है भाई, तीन, एक बार, दो बार, दो बार आया है ना तीन, तो यही इसका बहुलक हो गया, ऑप्शन नंबर ए तीन हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, सभी वर्ग होंगे, सभी वर्ग क्या होते हैं भाई, तो आपको पता होनी चाहिए, यहाँ पे होते हैं लिखना चाहिए था, सभी वर्ग होते हैं, क्या होते हैं, तो समरूप होते हैं। सभी जितने भी वर्ग बनाइए, ठीक है ना, जितने भी वर्ग बनाइए सभी के सभी वर्ग क्या होते हैं, समरूप होते हैं, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन, बिंदुओं इतना तथा इतना को मिलाने वाली रेखाखंड को, बिंदु इतना और इतना के मिलाने वाली रेखाखंड की क्या बोला है, मध्य बिंदु का निर्देशांक पूछा जा रहा है। तो मध्य बिंदु का नियामक चाहे निर्देशांक पूछा जाए तो x one plus x two बटा टू, पता है ना formula, x one plus x two बटा टू, और वाई वन यहाँ पे छः है, वाई टू कितना है माइनस दस है, तो y one plus y two बट्टा टू होता है, पता होगा आपको। जब इसका Solution आप करेंगे तो माइनस छः में से दस में से छः घटेगा तो कितना होगा माइनस चार बटा दो, और यहाँ पे भी घटाइएगा, यहाँ पे भी उतना ही हो जाएगा, माइनस चार बटा दो माइनस चार बटा दो, काटिएगा तो कितना आएगा माइनस दो माइनस दो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप काटिएगा दो से, इसको भी आप दो से काटिएगा तो माइनस दो माइनस दो इसका उत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो यानी कौन सा उत्तर दिख रहा है आपका, ऑप्शन नंबर डी उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो ये तो हो गया माइनस दो माइनस दो। अगला क्वेश्चन कहा जा रहा है कि किसी वृत्त की त्रिज्या तिगुनी कर दी जाए तो नए एवं पुराने वृत्तों की परिधियों का अनुपात, त्रिज्या को तिगुना कर देना है, ठीक है। तो पहले कौन सा बोला है, नए वृत्त के, तो तिगुना यानी कि आर को थ्री are कर देना है। तो क्या परिधि के अनुपात, परिधि का अनुपात यानी टू पाई और आर है, तो आर को क्या नया में क्या चेंजिंग करना है, त्रिज्या को तिगुना कर देना है। त्रिज्या के स्थान पे हम थ्री are रख देंगे, कितना रख देंगे, three r, two pi r होता है ना, तो आर के स्थान पे हम थ्री are रख देंगे। क्योंकि नया वाला को ऊपर बोला है, पहले बोला है तो इसको ऊपर रखेंगे, और पूरा और पुराने वृत्त को बाद में बोला गया है, बाद में तो उसको नीचे लिख देंगे। पुराना वृत्त के परिधि टू पाई आर होता है, और नया में चेंजिंग क्या किया गया, त्रिज्या को तिगुना, त्रिज्या की जगह पे तीन लिख दिया, आर थ्री आर. काटिए अब इसको, अनुपात पूछा है तो बाटा में लिख दिए, टू पाई से टू पाई कट गया, आर से आर कट गया, तो ऊपर क्या बचा है भाई तीन, और नीचे क्या बचा एक, यानी इसका अनुपात निकाले तो कितना तीन अनुपात एक आ गया, कितना आ गया तीन अनुपात एक, ऑप्शन नंबर बी उत्तर हो गया, ठीक है। अगला सवाल देखिए, किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है। घटना की प्रायिकता अगर कहीं नहीं होने की बात करें तो प्रायिकता होने का शर्त आपको बताया गया होगा कि प्रायिकता जो होता है दोस्तों क्या होता है, जीरो से बड़ा या बराबर, एक से छोटा या बराबर, यही प्रायिकता का वैल्यू बताता है। तो जीरो हो सकता है, एक हो सकता है, चाहे जीरो से बड़ा हो सकता है, एक से छोटा हो सकता है, लेकिन जीरो के इधर नहीं हो सकता, एक के उधर नहीं हो सकता। जीरो से छोटा मतलब माइनस में प्रायिकता नहीं होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल देखते हैं, इतना में थीटा का मान पूछा गया है। तो देखिए भाई ऐसे प्रश्न होगा तो कैसे बनाना है। तो देखिए यहाँ पे बोला है, तो यहाँ पे अगर हम सेक थीटा का मान निकालेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे सेक थीटा का मान तो दो ऊपर चला जाएगा और यहाँ पे रूट तीन सटा है तो बट्टा में आ जाएगा। अब बताइए ये दो बटा रूट थ्री कितना का मान होता है, कितना का होता है भाई, तो तीस का होता है। कितना, सेक तीस का, सेक तीस का मान होता है ना, तो सेक तीस का यानी कि तो इस ये किसका मान होता है, सेक तीस का, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, कितना, तीस डिग्री हो जाएगा। चूँकि यहाँ से आप निकालेंगे, चाहेंगे इसको और आगे बढ़ाएंगे तो सेक थीटा रहने देंगे, ठीक है, और ये सेक तीस लिखेंगे ना यहाँ पे, सेक तीस डिग्री, तो ये सेक से सेक आप काटेंगे तो थीटा का मान कितना आ गया, तीस आया ना। तो वही हमने बोला बी का मान क्या हो जाएगा, भले यहाँ पे थीटा का मान क्या हो जाएगा, तीस डिग्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो आगे सवाल देखते हैं। यहाँ पे देखिए ये अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दस का, क्वेश्चन नंबर दस का आंसर कैसे आप करेंगे, तो इसको हम थोड़ी सी आगे बढ़ा देते हैं। सेक स्क्वायर को हम लिख सकते हैं वन प्लस टेन स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं, वन प्लस टेन स्क्वायर, और नीचे क्या बोला है, वन प्लस कॉट स्क्वायर, ठीक है, वन प्लस कॉट स्क्वायर। तो देखिए अगर ऊपर वन प्लस टेन स्क्वायर नीचे कॉट स्क्वायर बोलेगा तो जो ऊपर दिखेगा, ऊपर क्या दिख रहा है आपको, टेन स्क्वायर, तो इसका उत्तर हो जाएगा टेन स्क्वायर, ओके। अगर यही बोलता कि वन प्लस कॉट स्क्वायर ऊपर बोल देता, tan square one plus tan square नीचे बोलता, तो अगर ऊपर कॉट स्क्वायर तो उसका उत्तर कॉट स्क्वायर हो जाता, ठीक है, क्या हो जाता, कॉट स्क्वायर। ऊपर जो रहेगा ट्रिक सीख लीजिए, वन प्लस टेन स्क्वायर है, नीचे वन प्लस कॉट स्क्वायर है, तो टेन स्क्वायर अगर ऊपर है तो कौन सा उत्तर, टेन स्क्वायर। अगर नीचे अगर टेन रहता और ऊपर कॉट, तो ऊपर कॉट होता तो कॉट स्क्वायर उत्तर हो जाता। तो यहाँ पे हमने आपको दिखाया कि ऊपर क्या था, टेन स्क्वायर था, तो इसका उत्तर डी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, और आपने दस में कितना उत्तर सही किया ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट कीजिए, और पहली बार आए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को घंटे के दबा दीजिएगा ताकि इस तरह से वीडियो आपको मिलते रहे और आप आप अपने एग्जाम की तैयारी अच्छी तरह से करते रहें। तो वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।